हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में स्लीव्स का डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो इसे आप छोटी स्लीव्स और बड़ी स्लीव्स दोनों में ही आसानी से बना सकते हैं। बहुत ही इजी स्लीव्स का डिज़ाइन है ये। तो मैं यहाँ पर एक स्लीव्स का कटिंग कर रही हूँ, आप दो स्लीव्स का कर रहे हैं तो उस हिसाब से कपड़े को फोल्ड कीजिएगा। टोटल लंबाई मैंने रखी है स्लीव्स की साढ़े दस इंच। आपको जितनी भी लेंथ रखनी है उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके टोटल लेंथ लीजिएगा। आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग आर्म होल को नाप कर लीजिएगा। मेरे मेजरमेंट में साढ़े सात इंच है और यहाँ पर मैंने इसे डाउन रखा है तीन इंच पे। अगर हैवी साइज़ का बना रहे हैं, बड़े साइज़ का, तो साढ़े तीन इंच पे डाउन कीजिएगा। इस तरीके से लाइन ड्रॉ करेंगे और तिरछी लाइन हमें बना लेना है। ये देखिए, अब आपको देखिए नीचे की तरफ से ही सिर्फ इसे थोड़ा सा शेप दे देना है गोलाई में। तो यहाँ पर मैंने स्लीव्स का जो पैटर्न है इसे ड्रॉ कर लिया है। नीचे का मेजरमेंट लेना है, जो भी स्लीव्स की गोलाई होती है उसका आधा लेना है और बढ़ाना है आपको डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए। जितना आपने ब्लाउज़ में मार्जिन रखा है दो या डेढ़ इंच का, उतना ही आपको स्लीव्स में ऊपर और नीचे की तरफ लेना है। फिटिंग की लाइन और मार्जिन की लाइन दोनों को मिला लेंगे और स्लीव्स के पैटर्न को कट कर लेंगे इस तरीके से। स्लीव्स को मैंने यहाँ पर कटिंग कर लिया है। अब लेना है डिज़ाइन के लिए मेजरमेंट। तो ऊपर और नीचे की तरफ से मैंने ढाई इंच का गैप रखा है, 2.5 इंच नीचे तरफ से और 2.5 इंच ऊपर की तरफ से, इस तरीके से, क्योंकि डिज़ाइन मुझे सिर्फ बीच में ही चाहिए। और ऊपर और नीचे ढाई इंच छोड़ने के बाद जितना भी मेरा मेजरमेंट बचा है मैंने किया है उसका हाफ हाफ कर लेना है। और इसके बाद यहाँ से आपको लेना है सवा एक इंच, 1.25 इंच पे मार्क करेंगे और इसे हल्के हाथों से शेप दे देंगे। विड्थ में मैंने सवा एक इंच पे मार्किंग की है। अगर आपको थोड़ा और ब्रॉड चाहिए तो आप थोड़ा सा और बढ़ा सकते हैं, डेढ़ इंच भी ले सकते हैं, पर सवा एक इंच पे ये बिल्कुल परफेक्ट बनता है और ज़्यादा फैलता नहीं है। अगर आप ज़्यादा फैला लेंगे तो थोड़ा सा डिज़ाइन हमारा लूज़ हो जाता है, ढीला हो जाता है। तो आप सवा एक इंच ही लीजिएगा। बनने के बाद ये थोड़ा और ब्रॉड हो जाता है। तो एक सिंपल यहाँ पर देखिए पत्ती का शेप मैंने दे दिया है और ये आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा करके रख सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने स्लीव्स को मेन फैब्रिक पर भी कटिंग कर लिया है, सारे पार्ट मेरे कटिंग हो गए हैं। और अब हमने करना है इसका स्टिचिंग। स्टिचिंग करने के लिए देखिए आपको नीचे की तरफ मेन फैब्रिक को सीधा करके रखना है और ऊपर से रखना है अस्तर वाले कपड़े को। मैं इसमें पेपर पेस्टिंग नहीं लगा रही हूँ, आप चाहें तो पेपर पेस्टिंग भी लगा सकते हैं, क्योंकि कई बार आप लोग कमेंट करते हैं कि बिना पेपर पेस्टिंग का डिज़ाइन भी बताएं, तो मैं बीच-बीच में आप लोगों के लिए इस तरीके का डिज़ाइन भी शेयर करती हूँ जिसमें कि आप बिना पेपर पेस्टिंग के भी इसे आसानी से बना सकें।
तो पूरा देखिए हमें इसे गोलाई में सिल लेना है और बीच में से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देना है। अगर आप इसमें पेपर पेस्टिंग लगाएंगे तो और भी अच्छा फिनिशिंग इसमें आ जाएगा, और नहीं तो इस तरीके से फोल्ड करके भी आप आसानी से इसे बना सकते हैं। यहाँ पर देखिए पूरे पैटर्न पे आपको छोटे-छोटे कट लगा देने हैं इस तरीके से। कॉर्नर्स पे कट अच्छे से लगाएं। अब आपको इसे पलट करके सीधा कर लेना है। यहाँ पर देखिए फैब्रिक को अच्छे से सेट कर लेंगे। आप चाहें तो प्रेस भी लगा सकते हैं इसके ऊपर। तो इसे मैंने अच्छे से सेट कर दिया है। अब यहाँ पर हमें सिलाई लगानी है, तो कॉर्नर पे एक सिलाई लगाकर इसे फिनिशिंग दे देंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है और इसके बाद हमें चारों तरफ से नीचे से भी सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लेना है। जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक रहेगा इसे कट करके निकाल देना है। ये देखिए इस तरीके से सारे फैब्रिक को हमने कट करके निकाल देना है। अच्छे से इसे फिनिशिंग कर लेनी है। तो ये पैटर्न देखिए मेरा तैयार हो गया है। अब देखिए मैंने यहाँ पर एक कपड़े का पीस लिया है जिसकी लेंथ है साढ़े आठ इंच और चौड़ाई में ये साढ़े छः इंच है। इसे हमने सिलाई लगानी है, तो इस तरीके से दो तरफ से देखिए मैंने इसे फोल्ड करके सिलाई लगा दी है। अब इसे पलट लेंगे तो इसका बो का डिज़ाइन बना के हमें सेंटर में इसके ऊपर अटैच करना है। दोनों तरफ के कॉर्नर्स को अच्छे से निकाल लेंगे। अब देखिए हमें यहाँ पर सेंटर मार्क कर लेना है। इसे मैंने सिल के पलट के फिनिशिंग कर लिया है और इस तरीके से आप इस पर एक सेंटर में मार्किंग कर लें। अब यहाँ पर देखिए छोटी-छोटी प्लेट्स बनानी है, तो हाथों से या फिर आप सुई धागे की मदद से इसमें प्लेट्स डाल सकते हैं। ये देखिए सेंटर में एक स्टिच लगा लेंगे इस तरीके से। तो ये स्टिच मैंने लगा ली है। बो बन के तैयार हो गया है। इसे अच्छे से सेंटर में आपको सेट कर लेना है, बिल्कुल बीचों बीच में रखना है। आप चाहें तो पहले मार्किंग कर लें या पिन के साथ इसे सेट कर लें, उसके बाद ही सिलाई लगाएं। ये देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे पक्का कर लेना है। तो मैंने इसे बिल्कुल सिंपल रखा है, आप चाहें तो लेस लगाकर डेकोरेट कर सकते हैं।
अब देखिए मैंने यहाँ पर एक पट्टी ली है फ्रिल बनाने के लिए और डबल डबल में ये पट्टी है। इसकी चौड़ाई मैंने देखिए यहाँ पर जो विड्थ है पट्टी की वो रखी है साढ़े चार इंच की और इसे डबल फोल्ड करके मैंने प्रेस किया था। उसके बाद इसकी फ्रिल बना लेनी है। प्रेस करने के बाद पट्टी की फ्रिल आप बनाएंगे तो बहुत ही अच्छी और एक जैसी फ्रिल बनेगी यहाँ पर। इसके बाद देखिए मैंने सिलाई लगाकर इसका एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर दिया है इस तरीके से। कपड़े के एक्स्ट्रा पार्ट को कट करने के बाद हमें फ्रिल को ऊपर की तरफ रखना है। ये देखिए ये वाला जो फैब्रिक है कॉटन सिल्क, ये बहुत ही ज़्यादा धागे छोड़ता है। तो अगर आप स्लीव्स में इस तरीके से फ्रिल को अटैच करेंगे तो धागे बिल्कुल नहीं निकलेंगे, इसका मार्जिन अंदर की तरफ चला जाएगा। अब आपको एक पट्टी लेना है सिंपल अस्तर वाले कपड़े की। सीधी पट्टी लेके इसे एक तरफ से फोल्ड कर लें आप और इस तरीके से फ्रिल के ऊपर इसे अटैच करना है। अब इसे अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे तो फ्रिल हमारा नीचे की तरफ आ जाएगा और ये जो तरीका है इससे स्लीव्स आपका अंदर और बाहर दोनों तरफ से फिनिशिंग के साथ दिखेगा। तो मैंने यहाँ पर देखिए फ्रिल को अटैच कर दिया है। इसके ऊपर आप लेस अटैच कर सकते हैं नीचे बॉटम की तरफ, तो बहुत ही अच्छा लुक आ जाएगा। यहाँ पर आपको बो बो के ऊपर दोनों तरफ साइड में तुरपाई कर लेनी है सुई के साथ। ये जो मैंने बो अटैच किया है इसके ऊपर आप चाहें तो फैंसी बटन अटैच कर सकते हैं। मैं यहाँ पर लटकन बनाकर लगा रही हूँ। तो सिंपल मैंने यहाँ पर डोरी ली है रेडीमेड वाली और उसके साथ ये छोटे छोटे लटकन बना रही हूँ। तो जो फ्रिल का कपड़ा बचा था उसी से मैंने इसे फोल्ड करके यहाँ पर ये छोटे साइज़ में लटकन तैयार कर लिया है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे, लटकन को पलट करके सीधा कर लेना है और इसे बो के ऊपर अटैच कर देना है। आप कोई और डिज़ाइन का लटकन बनाना चाहें तो वो भी बना सकते हैं। ये देखिए तो ये पैटर्न मेरा अटैच हो गया है। इसे आपको इस तरीके से डोरी को क्रॉस में करते हुए इसके ऊपर लगा लेना है और यहाँ पर सिंपल आपको नॉट लगा देनी है। एक या दो नॉट आप लगा लीजिए तो ये सेट हो जाएगी इसके ऊपर इस तरीके से। देखिए स्लीव्स तैयार करने के बाद मैं इसमें गहराई दे रही हूँ। पौना एक इंच अंदर की तरफ लेते हुए आपको शेप देना है और इसे कट कर लेना है। ये वाला पार्ट हमारे ब्लाउज़ में फ्रंट की तरफ आएगा और सिलाई लगाती है। तो इसी के साथ मेरा स्लीव्स का डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स आपको आज का ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।